ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਗਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨਸ਼ੇ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ? ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੱਸ ਦੋ, ਗਵਾਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਜੱਟ ਫਿਰੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਨੀ, ਜੱਟ ਫਿਰੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਨੀ।
ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ।
ਮੈਂ ਕੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਦੱਸੋ?
ਪੁਲਿਸ
ਹਥਿਆਰ ਅਸੀਂ ਗਾਣੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗਰਾ- ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗਸਟਰ ਗੋਲੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਲੈਣੋ ਹੀ ਬੰਦ ਹੋ
ਮੇਰੀ ਗੱਲ।
ਅਮਰੀਕਾ ਤੱਕ ਬੰਦੇ ਆਖਦੇ।
जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बिग अपडेट सामने आ रही है Sidhu Moosewala जी के हत्यारों को लेकर, बापू जी को लेकर। उन्होंने आज के दिन 3 नवंबर के दिन ऐसा कुछ कर दिया है अपने बेटे को लेकर, अपने पुत्र को लेकर, श्रवण पुत्र को लेकर, जिसे सुनकर आपका दिल भर आएगा, आप रो पड़ेंगे, कहेंगे कि एक पिता जो है क्या कुछ कर गुजर रहे हैं अपने बेटे को इंसाफ दिलवाने के लिए। दरअसल मैंने आपको एक वीडियो दिखवाई है, 3 वीडियो दिखवाई है अभी अभी, जिसकी सच्चाई अभी मैं आपको बताने वाली हूं और पूरी वीडियो भी आगे मैं आपको दिखाऊंगी। साथ ही Afsana Khan ने कहा, मुझे जंग में अकेला छोड़ गया मेरा भाई मूसेवाला, किसके सहारे जिंदगी जीऊंगी अब मैं। Afsana Khan लगातार अपनी सफाई में जो है बातें कही जा रही हैं। ऐसे में Afsana Khan एक तरफ तो रो कर दिखा रही हैं, दूसरी तरफ जो है वो अपने गाने रिलीज कर रही हैं। इतना ही नहीं, वहीं जवाब में पिता बलकौर सिंह जी ने ऐसा कुछ आज के दिन 3 नवंबर को कर दिखाया है, जिससे आपको बता दें अमेरिका से भी फोन आ रहे हैं पिता बलकौर सिंह जी के पास इस वक्त। देखिए पिता बलकौर सिंह जी आप वीडियो में साफ देख सकते हैं, आज जो है 5 महीने बाद उन्होंने एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो खेत में ये उनहत्तर ग्यारह जो कि उनसठ ग्यारह फिफ्टी नाइन इलेवन नंबर जो गाड़ी का है, ट्रैक्टर का है, जो कि Sidhu Moosewala जी का अजीज हुआ करता था और है हाँ अभी भी, और फैंस भी कई गिफ्ट कर चुके हैं बना बनाकर। ये ट्रैक्टर जो है अपने आप में बहुत बड़ा सपना था Sidhu Moosewala जी का, गाना बनाना चाहते थे इस ट्रैक्टर को, अ, उनसठ ग्यारह, अ, ट्रैक्टर को लेकर, इस नंबर को लेकर। आज बापूजी इस ट्रैक्टर को चलाते हुए नजर आ रहे हैं, सामने वीडियो शूट हो रहा है। फैंस ने रिक्वेस्ट की कि आप अपने बेटे के इस ट्रैक्टर को जो है यूं ही फार्म हाउस पे ना रखें, इसको चलाएं, और पिता ने आज के दिन ऐसा ही किया। देखिए उनकी आंखें अगर ध्यान से आप देखेंगे वीडियो को जूम करके तो आपको दिखेगा कि एक पिता की आंखों में कितना सारा दर्द है और वो रो रहे हैं ट्रैक्टर चलाते हुए। साथ ही उन्होंने जो एक कैप्शन लिखा है अपने बेटे के लिए, जो कि मैं भी आपको दिखा रही हूं स्क्रीन के ऊपर, इसमें साफ तौर पे जो बातें लिखी हुई है दोस्तों, ये पढ़कर मेरी आंखों में भी आंसू आ गए थे। देखिए साफ लिखा हुआ है, एक पिता कह रहा है साफ तौर पे इस वीडियो को शेयर करते हुए, तेरे बिना खेत भी उदास ने, मिस you पुत, तैनू जिंदा रखन दे हर कोशिश करंगा, तेरे अधूरे से सपने पूरे करेंगे, लीजेंड नेवर डाई। साथ में हार्ट भी लगाया है। इस पर जो ताबड़तोड़ कमेंट किया फैंस ने, रो रो कर बिलख बिलख कर, वो अपने आप में भावुक कर देने वाला। देखिए कि पिता के दिल में किस प्रकार से कितना दर्द लेकर वो जी रहे हैं इस वक्त। पहले ही उनकी हार्ट की प्रॉब्लम है, पीजीआई में एडमिट हो चुके हैं, तबीयत खराब रहती है, लेकिन अपने बेटे को जिंदा रखने के लिए हर वो तमाम कोशिश कर रहे हैं वो जो एक पिता करता है हमेशा। लेकिन पिता बलकौर सिंह जी कुछ ज्यादा ही कर रहे हैं, क्योंकि जब sidhu moosewala जी जीवित थे तो उन्होंने अपनी माँ से, माँ के गोद में लेटकर एक ही बात कही थी कि माँ कल को अगर मुझे कुछ हो जाता है तो ऐसा कहीं हो जाता है, मैं मर जाता हूं तो तेरे से पहले, तो क्या तू मुझे जीवित रखेगी, जीवित रखने के लिए क्या करेगी। तो देखिए sidhu moosewala जी जीना चाहते थे, मरना वो कभी भी नहीं चाहते थे और जी कर बहुत कुछ करना चाहते थे लाइफ में, बहुत सारे सपने पूरा करना चाहते थे वो, और आज वो बिना सपना पूरा करे चले गए, उनकी हत्या कर दी गई, लेकिन पिता और माता मिलकर कर रहे हैं। लेकिन ऐसे में उनकी हत्या को लेकर पांच महीने बाद भी ऐसे ऐसे खुलासे हो रहे हैं जो अपने आप में पीठ में खंजर घोंपने के समान है। सही सुन रहे हैं, क्योंकि afsana khan ने जो इस वक्त किया है, देखिए ये वीडियो देखिए एक पहले तो afsana khan की, जिसमें सास संग जो है पार्टी में एंजॉय करती हुई नजर आ रही हैं इस वक्त afsana khan, और सिर्फ इतना ही नहीं, लगातार वो कभी live आ रही हैं, कभी रो रही हैं, तो कभी हंस रही हैं, तो कभी नौटंकी कर रही हैं, ऐसा फैंस का कहना है। फैंस भी लगातार कमेंट सेक्शन के जरिए जो है afsana khan की क्लास लगाते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि बापू जी के और अपने भाई के पीठ में जो उन्होंने खंजर घोपा है, अपने आप में बहुत बड़ा शर्मनीय है ये चीज। कैसे नाम आया आखिरकार afsana khan का गैंगस्टर से जुड़े होने का? देखिए पहले तो ये कमेंट देखिए, कुछ फैंस ने किया है अफसाना मैम के लिए। एक फैन ने लिखा, भाई होता तो गाना रिलीज नहीं करती, इसका अगर सगा भाई भी मर जाए तो भी ये गाना रिलीज करके मानेगी, आई बड़ी। इस तरह की गुस्सैल वाले इमोजीज जो हैं फैंस ने लगाया है और ये कमेंट किया है जो अपना गुस्सा प्रकट कर रहे हैं लगातार, क्योंकि अफसाना का नाम इस प्रकार से आया है। एनआईए की टीम ने उससे पूछताछ की है पांच घंटे, और जब गैंगस्टर बम्बिहा गैंग से जुड़े होने की बात आई, चैट लीक हुई, तब से जो है अफसाना बहुत ज्यादा ट्रोल हो रही है। तो वहीं एक और फैंस ने गुस्सा निकाला है और साफ शब्दों में कहा है, मां चरण कौर जी के आंसुओं को देखते हुए फैंस लिखते हैं, काश आज सिद्धू भाई इस दुनिया में होते तो माँ की जिंदगी की हर एक पल खुशियां, खुशियों से वारी होते। तो ये फैंस का प्यार है। दरअसल आपको बता दें, कल दो नवंबर के दिन afsana khan ने एक गाना रिलीज किया है क्वीन के नाम से, जिसे लेकर वो काफी ज्यादा ट्रोल हो रही हैं लगातार। भाई के मृत्यु के पश्चात वो काम तो कर ही रही हैं, एक दिन में उनका काम तो नहीं रुका है। ऐसे में ट्रोल हो रही हैं कि एक तरफ भाई चला गया, इंसाफ नहीं मिल रहा है, हवेली पर जाने की बजाय माता पिता का हालचाल पूछने की बजाय जो है ये लगातार काम कर रही हैं, कभी रील्स बना रही हैं तो कभी मीडिया में आके ड्रामा कर रही हैं। इस प्रकार की तमाम बातें जो हैं afsana khan को लेकर हो रही है। तो अफसाना live आकर रोकर बिलखते हुए अपनी सफाई भी देती हैं, जो कि live कभी नहीं आई वो। मृत्यु के पश्चात, सिद्धू के मृत्यु के पश्चात पाँच महीने बाद पहली बार वो live आई और अपनी सफाई देने के लिए live आई। और जो एनसीबी, एनआईए की टीम ने पूछताछ की afsana khan से, उसके बाद वो live आई और अपनी सफाई दी। आगे वो वीडियो सुनवाएंगे, लेकिन उससे पहले कुछ कमेंट्स जो हैं वो आपने देखा ही और उसमें साफ शब्दों में लिखा हुआ है कमेंट्स के अंदर, क्योंकि फैंस भी समझ चुके हैं अब एक बहन और भाई के प्यार को कि किस प्रकार का प्यार है, फायदे का है या नुकसान का है, क्योंकि फैंस लगातार कह रहे हैं कि ये अपने फायदे के अलावा किसी का नहीं देख सकती है।
ये किसी की सगी नहीं है, क्योंकि बिग बॉस में जो रंग दिखाया afsana khan ने, उसके बाद afsana khan को हर कोई पहचान चुका है। अभी afsana khan जितनी मर्जी live आकर सफाई दे दे कि एनआईए की टीम ने मुझसे पांच घंटे जो है लंच करवाया मुझे, या चाय पिलवाया, या मेरे से जो है पुचकार कर पूछा या प्यार से पूछा। अब ये सब तो आप अच्छे से जानते हैं कि जब जब दस टीमें बैठती हैं तो वो प्यार से और पुचकार कर तो पूछेंगे नहीं, और इस तरह से पूछेंगे लंच कराते हुए, डिनर कराते हुए, तो कभी सच्चाई जो है सामने वाला उगल नहीं सकता है। तो ये तो इस बात में तो कोई सच्चाई है ही नहीं, कोई दोहराई है ही नहीं। afsana khan से जिस प्रकार से भी पूछताछ हुई है, लेकिन आपको बता दें पांच घंटे पूछताछ जरूर हुई है लगातार, चाहे वो लॉरेंस बिश्नोई को लेकर हो, चाहे goldy brar को लेकर हो। ऐसे में अब afsana khan रो रही हैं, बिलख रही हैं और अपने गाने के लिए कह रही हैं कि हमारा गाना देखिए, हमने रिलीज किया है गाना और हमें सपोर्ट कीजिए। ऐसे में फैंस सपोर्ट तो नहीं कर रहे हैं, ट्रोल जरूर कर रहे हैं लगातार कमेंट सेक्शन के जरिए, चाहे ट्विटर के जरिए, हैशटैग के जरिए। अब आज के दिन जो है पूरे ट्विटर पर hashtag justice for sidhu moosewala सारा दिन ट्रेंड होता रहा, क्योंकि बापूजी ने जो बात कही कि 25 नवंबर को मैं इंडिया त्याग दूंगा क्योंकि मेरे बेटे को अब इंसाफ नहीं मिल सकता, क्योंकि ऐसे ऐसे लोगों के नाम सामने आ रहे हैं। अब ऐसे में पिता और माता दोनों हार चुके हैं पूरी तरह से, गुहार लगा लगा कर तंग आ चुके हैं। भगवंत मान जी साफ शब्दों में कह रहे हैं कि गोल्डी को हम लेकर आएंगे, रेड जोन घोषित कर दिया है, हम लेकर आएंगे वहां से, अमेरिका से उसको पकड़कर घसीटते हुए goldy brar को। लेकिन बापू और माता जी का मन नहीं मान रहा है, क्योंकि उनका भी यही मानना है पंजाब सरकार पूरी तरह से मिली हुई है गैंगस्टरों से, तो किस प्रकार से उनके बेटे को जो है जस्टिस मिलेगा। लेकिन ऐसे में आपको बता दें नए नए सिंगर, जब से सिंगरों का नाम लिया गया है कि 700 करोड़ की पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री के सिंगर जितने भी है, किसने भी साथ नहीं दिया। बापूजी ने कहा कोई भी सामने आकर जो है जस्टिस के लिए नहीं लड़ा, मेरे बेटे के लिए किसने एक पोस्ट तक नहीं डाला। तो उसके बाद से आज से ही ट्विटर पर जो है ट्रेंड होना शुरू हो गया। पिताजी ने एक आवाज लगाई और कुछ सिंगर ऐसे अच्छे हैं जिनकी हेल्प की थी sidhu moosewala जी ने, जिसमें कि एक सिंगर की आवाज सुनिए। इन्होंने साफ कहा है कि sidhu moosewala ने मेरी हेल्प की और इस नाते जो है मैं कुछ भी कर गुजरूंगा। देखिए ये वीडियो पहले सुनिए, फिर मैं आपको आगे की रिपोर्ट देती हूँ।
ਇੱਕ ਤਾੜੀ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਇਓ, hashtag justice for sidhu moosewala ਲਿਖ ਕੇ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਇਓ ਯਾਰ ਸਿੱਧੂ ਲਈ। ਸਾਡਾ ਭਰਾ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਉਹਨੇ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਤਾਂਹੀਓ ਆ ਸਟੇਜ ਤੇ ਖੜਾ ਮੈਂ।
सुना आपने, sidhu moosewala ने मेरा साथ दिया, इसीलिए आज मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। देखिए पैसों की बारिश हो रही है इस सिंगर के ऊपर, नाम तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन जो भी ये सिंगर हैं आप जानते हैं तो जरूर कमेंट करके इनका नाम बताइएगा। और ये live कंसल्ट कर रहे हैं इस वक्त। लेकिन sidhu moosewala जी की जो तारीफ की है उन्होंने दिल छू लिया है हमारा तो। और sidhu moosewala जी के लिए जो उन्होंने बातें कही है सामने आकर, उन्होंने पोस्ट के लिए कहा है, हैशटैग के लिए कहा है, जस्टिस के लिए बातें बोली है, चलो कोई तो सामने आकर कम से कम बोल रहा है। और ऐसे में आपको बता दें, सबसे जब से पिता बलकौर सिंह जी ने 25 नवंबर तक का टाइम दिया है, उन्होंने छु-, भारत छोड़ने की बात की है, तब से लगातार फैंस आ रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि इंडिया में ही रहे और अपने बेटे के जस्टिस के लिए लड़े, हवेली पर रहें, कहीं ना जाएं और सब उनका साथ देंगे।
तो इस प्रकार से sidhu moosewala जी ने बहुत सारे afsana khan की तरफ बहुत सारे ऐसे सिंगर हैं जिनकी हेल्प की थी, उन्होंने मदद की थी और अभी भी हो रही है उनके नाम से मदद। सिर्फ इतना ही नहीं, आपको बता दें sidhu moosewala जी ने अपने हर इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा था, जैसे कि वो अपने हथियारों के लिए ट्रोल होते थे, काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहते थे गानों को लेकर, लेकिन बहुत सारे ऐसे उन्होंने गाने गा बनाए जो दिल को छूते थे, सच्चाई बेस्ड गाने होते थे, लोगों को मिर्ची लग जाती थी, वो अलग बात है। लेकिन sidhu moosewala जी ने अपने हर इंटरव्यू में कहा है कि मैंने हथियारों को कभी बढ़ावा नहीं दिया, अपने शौक के लिए करता था, और मैं अगर छोड़ भी देता हूँ हथियार, फोटो डालना या वीडियो बनाना या गाने के अंदर, तो इसकी क्या गारंटी है कि गैंगस्टर खत्म हो जाएंगे? क्या गैंग वार मैंने शुरू करवाया? इस तरह की तमाम बातें जो उन्होंने इंटरव्यू में भी कई बार खुलासे किए थे। तो sidhu moosewala जी इंसान नहीं देवता स्वरूप थे। उन्हें बदनाम कर रहे हैं कुछ लोग, लेकिन कोई कितना मर्जी बदनाम कर ले, वो बदनाम नहीं होंगे। वो देवता थे, हैं और हमेशा रहेंगे, सभी के दिलों में जीवित रहेंगे और कुछ इस प्रकार से ही मुस्कुराते रहेंगे, अपनी माँ के आंखों में समाये रहेंगे, फैंस के दिलों में छाए रहेंगे। वेल, जो भी है इन सभी चीज़ों को लेकर आपकी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और afsana khan के नए गाने क्वीन को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे जो रिलीज हुआ है, क्या आप देखेंगे, सपोर्ट करेंगे? जो भी आपके विचार है जरूर कमेंट सेक्शन के जरिए व्यक्त कीजिएगा। बापूजी की आज की जो वीडियो है खेत में ट्रैक्टर चलाते हुए की, उसे लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? जो उन्होंने कैप्शन अपने बेटे के लिए इमोशनल डाला है, एक कैप्शन प्यारा सा जो मैंने आपको पहले बताया, वो क्या कहना है आपका उसे लेकर? एक पिता का दर्द क्या आपको भी दिख रहा है? एक पिता का को जो है जस्टिस मिलने का क्या हक नहीं है? क्या लगता है आपको? पाँच महीने हो गए हैं, अब तक जस्टिस नहीं मिला है उन्हें, क्यों देरी हो रही है? क्या राज है? क्या लगता है आपको किस चीज में देरी हो रही है? सारे सबूत सामने होने के बावजूद भी क्या लगता है आपको जस्टिस मिलेगा sidhu moosewala जी को? जरूर कमेंट सेक्शन के जरिए जो है व्यक्त कीजिएगा अपने विचार। धन्यवाद दोस्तों।
ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਾਲਾ ਦੌਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਾਲਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ।
ਹੁਣ ਵੀ।